हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज का जो रेसिपी है ना, उसे देख के आप विश्वास नहीं करेंगे कि ये क्या चीज़ से बना हुआ है। इतना सस्ती चीज़ से और इतना आसानी से बन के रेडी हुआ है। तो ये जो मैं रोल बनाई हूँ ना mithai, तो इसे मैं आटे से बनाई हूँ। तो है ना सस्ती, क्योंकि हर घर में रहता है आटा और हम उसे आसानी से बना सकते हैं इससे mithai. तो चलिए इसे देखना है कि कैसे बनाते हैं। और ये मैं आटा का रोल बनाई हूँ, barfi जिसे आप बोल सकते हैं। और ये बहुत कम सामान में और ये बहुत झटपट बनने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं एक कप ली हूँ आटा और ये आधा कप है मूंगफली और आधा कप मैं लूँगी तिल। ये हुआ आधा कप मूंगफली और ये तिल। अब हम क्या करेंगे, जो मूंगफली है ना उसे हम दो सेकेंड के लिए भून लेंगे। जब ये चटकने लगेगा उसके बाद जो हमारा तिल है ना, वाइट वाला तिल, आप अगर तिल ले रहे हैं तो वाइट ही लें, लेकिन इसके जगह पे मखाना वगैरह भी ले सकते हैं आप। और दोनों को मिला के भून लेंगे। अब भूनने के बाद क्या करेंगे, इसे ठंडा होने देंगे और मिक्सी के जार में डाल के इसका पाउडर बना लेंगे हम। तो ये भून के रेडी हो गया। अब इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में और ठंडा होने देंगे। और जो आटा है ना उसे हम भून लेंगे। तो इसे भूनने में ना चार पाँच मिनट लग जाएगा। और मैं इसे सूखा ही भूनी हूँ बिना घी का। अगर आप चाहें तो इसमें एक दो चम्मच घी डाल के भून सकते हैं। ये भी रेडी हो चुका था, देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो गया है, तो उसे हम निकाल दिए हैं। और ये ठंडा हो गया था तिल और हमारा जो मूंगफली था। अब हम इसका पाउडर बना लेते हैं। और हमें दरदरा नहीं, एकदम पूरा स्मूथ चिकना पाउडर बनाना है। तो यहाँ पे देखिए मैं इसका पाउडर बना के रेडी कर ली हूँ। अब क्या करेंगे, जो आटा भून के रखी थी ना, बस उसी में डाल कर इसको मिक्स कर लेंगे। अलग अलग हमें नहीं डाल के मिक्स करना है चाशनी में। तो यहाँ पे मैं मिक्स कर लेती हूँ। उसके बाद क्या करेंगे हम, यहाँ देखिए ये हो गया है। अब यहाँ पे ली हूँ मैं एक कप चीनी। अब इसे डाल देंगे और एक कप चीनी लिए हैं तो आधा कप पानी लेंगे। याद रखिएगा मेजरमेंट कि हम कैसे ले रहे हैं सो। अब हम इसे गैस पे रखे हैं और लो फ्लेम पे, और चीनी को पकने देंगे, पिघलने देंगे। ये पिघल चुका है और यहाँ फ्लेवर के लिए हम केवड़ा एसेंस डाल रहे हैं, आप कुछ भी डाल सकते हैं। और मैं इसमें कलर डाल रही हूँ, तो मैं इसमें हरा कलर डाल रही हूँ। आप चाहें तो जो इसका नेचुरल कलर है उसमें बना सकते हैं या फिर कोई दूसरा कलर भी ऐड कर सकते हैं। तो बस इसे हम मिक्स कर दिए हैं। और चाशनी हमारा है ना कि हमें तार वगैरह नहीं बनाना है, बस चिपचिपा हो जाए बस। और एक चम्मच घी डाल दिए हम, क्योंकि भूनने वक्त में नहीं डाले हैं। अगर आप डाले हैं तो इस वक्त नहीं डालिएगा। अब गैस को मैं बंद कर दी हूँ। और जो हमारा है ना पाउडर, जैसे कि आटा था और जो ड्राई फ्रूट वगैरह का था, वो डाल के हम इसे मिक्स कर लेंगे।
तो हमारा चाशनी परफेक्ट है, परफेक्ट था, जैसे कि एक कप मैं चीनी ली थी तो आधा कप पानी डाली थी और उससे ज़्यादा देर तक पकाई मैं नहीं थी तो ये परफेक्ट था। अब देखिए यहाँ पे मेरा जो डो है वो तैयार हो गया है। तो बस इसे अब एक प्लेट में हम ले लेंगे और ये अभी बहुत गर्म है तो हल्का ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इस पे चूल्हा को साफ़ कर लेती हूँ मैं। अब क्या करेंगे हम, इसमें डालेंगे एक चम्मच और घी, क्योंकि मैं घी बहुत कम डाली थी। एक चम्मच मैं चाशनी में डाली थी, एक चम्मच अभी। अगर अभी और घी लगेगा तो आप डालिएगा, कोई ऐसी नहीं है कि हम एक चम्मच डालें तो एक ही चम्मच डालना है, क्योंकि जो हमारा डो है ना वो स्मूथ और पूरा चिकना होना चाहिए और इसे ज़्यादा ठंडा नहीं होने दीजिएगा, नहीं तो ये फटने लगेगा। तो यहाँ पे देखिए हमारा डो रेडी हो गया है और इसे हम क्या करेंगे, प्लास्टिक पे हम इसको रोल बनाएंगे, क्योंकि उसमें बहुत अच्छा टूटेगा नहीं और चिकना और स्मूथ बनेगा इस वजह से। तो यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा और मसल ले रही हूँ ताकि ये चिकना चिकना हो जाए और फटे नहीं। और ये सब ना आपको थोड़ा सा ये गर्म रहेगा ना, इतना गर्म ताकि आप हाथों से पकड़ सकें, बस उतना ही। तो उतना ही में हमें इसे फटाफट बना के रेडी करना है। तो यहाँ पे देखिए आप जितना मोटा रखना चाहते हैं रोल को बस वो अनुसार से रखें। अब इसको सजाने के लिए आप इसमें ड्राई फ्रूट वगैरह ऊपर से ऐड कर सकते हैं, जैसे कि बादाम, पिस्ता, कुछ भी, काजू वगैरह। और नहीं, मैं यहाँ पे डाली हूँ तिल को, मैं तिल से बनाई हूँ तो इसे तिल ही डाली हूँ मैं यहाँ पे। अब उसे डाल के इसे अच्छी तरह से रैप कर देंगे। और थोड़ा सा ही मोटा लग रहा है हमको तो थोड़ा सा और इसे घुमा के और पतला कर देंगे। अब क्या करेंगे, इसे पतला करने के बाद दोनों साइड से पैक कर देंगे, जैसे कि चॉकलेट वगैरह पैक रहता है ना उस टाइप का। और फिर क्या करेंगे, इसे आप चाहें तो एक घंटे के लिए काउंटर पे ही रखें या फिर आधे घंटे के लिए फ्रिज में रखें। फ्रीजर में नहीं, फ्रिज में ही रखना है, ये तुरंत ही सेट हो जाएगा। हालांकि इसे आप फ्रिज में नहीं भी रखेंगे ना फिर भी ये सेट हो जाता है। तो इसे मैं रख दी थी, फ्रिज में ही रखी थी मैं आधे घंटे के लिए। अब इसे निकाल के मैं दिखा रही हूँ, ये हो चुका है। अब यहाँ पे देखिए मैं इसको निकाल के और इसका कटिंग करके दिखाती हूँ। देखिए ये कितना अच्छा पूरा टाइट हो गया है। ऐसे आप जब इसको रोल किए थे ना तभी भी कटिंग कर सकते हैं, लेकिन ये उस समय थोड़ा सा आ, मतलब सॉफ्ट था, इस वजह से अगर हो सकता है कटिंग करने में इसका जो शेप बनेगा ना वो थोड़ा सा ख़राब हो जाता है, इस वजह से मैं रखी हूँ, नहीं तो आप उस वक्त भी इसका कटिंग कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए मैं इसे काट ले रही हूँ। तो आप जितना मोटा पतला काटना चाहते हैं, पतला पतला अगर आप mithai बनाना चाहते हो वैसा काटे, थोड़ा सा मोटा काटे। तो यहाँ पे मैं आधा आधा इंच पे काटी हूँ और देख सकते हैं कितना अच्छा इसका कटिंग हुआ है। देखने से ही पता चल रहा है कि कितना परफेक्ट mithai बन के रेडी हुआ है ना। तो कोई कहेगा ही नहीं कि आप इसे आटे से बनाए हैं, इतना ही टेस्टी और अच्छा लगता है, क्योंकि हम इसमें तिल और मूंगफली ऐड की थी ना। अगर आप चाहें तो थोड़ा सा इसमें मिल्क पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। तो ये था मेरा सस्ता और जल्दी झटपट बनने वाला mithai आटे का रोल। आप लोग को कैसा लगा मुझे कमेंट कीजिएगा।
और जो नए दोस्त मेरे चैनल पे आते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर से दबाएँ ताकि आगे जो भी मैं रेसिपी डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे और कमेंट ज़रूर से कीजिए।